नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, आपकी पढ़ाई लिखाई सही दिशा में चल रही होगी। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक बहुत ही important topic our solar system, और इसका ये दूसरा भाग है। पहले भाग की वीडियो जो है वो पहले ही आ चुकी है और उसकी लिंक आपको मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, तो उस वीडियो को भी जरूर देखें। solar system आप सबको पता है, हर एग्जाम के लिए जितने भी एग्जाम जहाँ पे जीएस का सेक्शन आता है, solar system की बहुत इंपॉर्टेंस होती है। एक दो क्वेश्चन आपको अक्सर देखने को मिल सकते हैं। तो solar system में जो भी चीज़ें होती है, सन का जो परिवार होता है उसके बारे में हम पढ़ते हैं। और पहले वीडियो में हमने बहुत सारी चीज़ें जान ली थी, जैसे कि planets के बारे में जाना था हमने, हमने जो प्लैनेट के मून्स होते हैं उनके बारे में जाना था, सूर्य के बारे में जाना था जो कि solar system का एक सबसे बड़ा मेंबर है, सबसे बड़ा सदस्य है। तो उस वीडियो को आप इस वीडियो को देखने से पहले भी जरूर देखें ताकि उसको एक बेहतर क्लैरिटी मिलेगी क्या क्या चीज़ें हमें पढ़नी चाहिए। solar system अपने आप एक बहुत ही वास्ट टॉपिक है, बहुत ही चीज़ें हैं पढ़ने के लिए, बट क्या क्या चीज़ें फॉर एग्जाम इंपॉर्टेंट है तो उसको जो छांट के उसको जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उसको मार्क करके हम आपके लिए यहाँ पे लाए हैं। solar system वन में भी वही किया था और solar system टू में भी हम सेम चीज़ करने वाले हैं। तो पहले थोड़ा सा हम जानेंगे हमने पहले वीडियो में क्या क्या पढ़ा था। बहुत बेसिक सा हमने पढ़ा था सन के बारे में, हमने पढ़ा था जो आठ planets हैं उनके बारे में पढ़ा था, उनके रोटेशन और रिवॉल्यूशन के बारे में पढ़ा था, और साथ ही साथ हमने पढ़ा था कि इसके साथ ही जो एक होता है एक asteroid बेल्ट भी होता है जो कि मार्स और जुपिटर के बीच में होता है, ठीक है। और asteroid बेल्ट के बाहर एक kuiper belt होता है, इसके बारे में भी हम थोड़ा सा पढ़ेंगे। तो बस ये बात है कि हम जानना है कि planets जो है किस तरह से बेस्ड होते हैं, जैसे ब्राइटेस्ट प्लैनेट कौन सा होता है और जो प्लैनेट सबसे हॉटेस्ट कौन सा होता है, मॉर्निंग स्टार इवनिंग स्टार का किस तरह की चीज़ें कहते हैं। इस तरह की चीज़ें आपको जाननी है तो पहले वीडियो को अच्छे से देखें, जरूर देखें, ठीक है। और साथ ही साथ जो इंपॉर्टेंट है उसको नोट डाउन करते चलें, और पहले वीडियो की भी और इस वीडियो की भी, दोनों वीडियो की आप एक अच्छे से नोट्स बनाते चले चलें और अपने कॉपी में मेंशन करते चलें, ठीक है। तो ये तो बात होगी solar system की बेसिक की। तो अब हम जानेंगे इसके आगे की कहानी, और आगे की कहानी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, दिलचस्प है। तो इसको अच्छे से समझिएगा, लॉजिकली अगर आप चीज़ों को समझेंगे तो आपको उतना रटने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो जैसे कि हमने जाना कि पहले क्या होता है कि asteroid बेल्ट होता है, ठीक है, और asteroid बेल्ट के बाहर ही क्या होता है, kuiper belt होता है। हमने पिछले वीडियो में भी देखा था कि asteroid बेल्ट के जो इस साइड सन के साइड है जो planets होती हैं वो सारे क्या होती हैं, वो सारे जो होती हैं वो टेरेस्ट्रियल planets होती हैं, मतलब कि उसमें जो होता है वो लैंड होता है। और उसके जो इस साइड जुपिटर के साइड होती है, जुपिटर के इंक्लूडिंग वो सारे क्या होती हैं, वो उनके जो सरफेस होते हैं वो गैस के बने होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये एक फैक्ट हम याद कर सकते हैं। ठीक, और भी चीज़ें याद कर सकते हैं। kuiper belt जो है यहाँ पे है, kuiper belt में बेसिकली होता क्या है, ठीक है, kuiper belt बहुत सारे Asteroids होते हैं, कुछ ड्वार्फ planets होते हैं और मेटेराइट्स वगैरह भी होते हैं, Comets वगैरह होते हैं। तो kuiper belt में बहुत सारी चीज़ें होती है और ये बेसिकली solar system के बाहर भी क्या होता है, सन को ऑर्बिट करती रहती है सारी चीज़ें, ओके।
तो ये सारे जो kuiper बेल्ट्स हैं इनके बारे में थोड़ा सा जानेंगे हम। kuiper belt जो होता है इसके बारे में अगर की बात करें तो इसकी खोज की थी जेरार्ड कुइपर नामक साइंटिस्ट ने, और इसे third zone of basically solar system कहा जाता है। थर्ड जोन इसलिए कहा जाता है क्योंकि solar system के बेसिकली बाहर है, ठीक है। solar system यहाँ तक बेसिकली हम कह सकते हैं जो planets का जो सिस्टम है यहाँ से तो खत्म हो जाता है। अब planets के आगे, नेपच्यून के आगे क्या होता है, प्लूटो। प्लूटो जो पहले प्लैनेट था वो भी क्या है, वो भी इस kuiper belt ऑब्जेक्ट का ही हिस्सा है, ओके। और प्लूटो इनफैक्ट जो था वो पहला kuiper belt ऑब्जेक्ट था जो डिस्कवर किया गया था। जो प्लूटो की डिस्कवरी हुई थी तो पहला kuiper belt ऑब्जेक्ट था जो कि डिस्कवर किया गया था सन 1930 में, ओके। तो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि पहला kuiper belt ऑब्जेक्ट कहाँ से, कौन सा जो था वो टेरेस्ट्रियल सेलेस्टियल बॉडी था, ठीक है। तो इसका उत्तर होगा प्लूटो था जो कि एक ड्वार्फ प्लैनेट है, ओके। तो एक दो क्वेश्चन यहाँ से बन गए, kuiper belt की खोज किसने की थी और kuiper belt का खोज होने वाला पहला ऑब्जेक्ट कौन था और कौन से साल में खोजा गया था। तो आपको पढ़ते पढ़ते साथ साथ ये भी देखना है कि सवाल कहाँ से बन सकते हैं और एग्जाम्स, ओके। तो यहाँ पे जाना हमने प्लूटो के बारे में, first Kuiper belt object, okay. तो अब बढ़ते हैं ड्वार्फ planets के ओर। ड्वार्फ planets हमने कहा था कि कुछ ड्वार्फ प्लैनेट जो होते हैं वो kuiper belt का हिस्सा होते हैं। तो ड्वार्फ planets कौन कौन से हैं? तो बेसिकली पांच ड्वार्फ planets हैं। कौन कौन से हैं? Ceres, Makemake, Haumea, Eris and Pluto. Pluto के बारे में अभी हमने पढ़ा। और प्लूटो जो है पहले क्या था, पहले तो ये ग्रह था, बट अब क्या कर दिया गया, इसका हो गया डिमोशन, ठीक है। प्लैनेट से इसे ले आया गया किसमें, ड्वार्फ प्लैनेट में, ठीक है। तो ऐसा क्यों किया गया, ये भी एक इंटरेस्टिंग सा एक स्टोरी है, तो इसके बारे में भी हम जरूर जानेंगे। क्योंकि हुआ क्या था कि प्लूटो जो है बेसिकली पहले प्लैनेट था, बट बाद में क्या हुआ कि प्लैनेट कुछ जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं उसको ये फॉलो नहीं कर रहा था। मतलब ये बेसिकली kuiper belt का एक हिस्सा बन गया था और kuiper belt का हिस्सा बनने के कारण ये बाकी planets की तरह इसके मोशंस थे वो, इसकी जो ट्रैजेक्टरी थी वो अकॉर्डिंगली वो सही से नहीं बन पा रही थी, ठीक है। तो इसके लिए क्या किया गया, इसे प्लैनेट कैटेगरी से हटा के इसे ड्वार्फ planets के कैटेगरी में डाल दिया गया, ओके। और ये किस संस्थान के द्वारा किया गया था ये आप बताएं कमेंट सेक्शन में कि ये कौन सी संस्थान थी जिसने डिक्लेयर किया कि प्लूटो जो है वो प्लैनेट नहीं रहेगा और प्लूटो जो है हो जाएगा ड्वार्फ प्लैनेट। ये घोषणा कब हुई थी? ये हुई थी 2006 में। और किसके द्वारा हुई थी ये आप बताएं कमेंट सेक्शन में, ओके। तो ड्वार्फ planets के ऊपर अगर हम आते हैं तो पांच ड्वार्फ planets होते हैं, Ceres, Pluto, Eris, Haumea and Makemake. और ये सबसे बड़ा जो आ, कह सकते हैं जो ड्वार्फ प्लैनेट वो होता है प्लूटो। प्लूटो आकार में इन सबसे सबसे बड़ा ड्वार्फ प्लैनेट है। तो एक क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है सबसे बड़ा ड्वार्फ प्लैनेट कौन सा है, तो आंसर हो जाएगा प्लूटो, ओके। और सबसे छोटा कौन सा है? सबसे छोटा है सीरस।
तो एक और इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है सीरस के बारे में वो ये है कि सीरस जो है वो kuiper belt का हिस्सा नहीं है। क्या सीरस kuiper belt का हिस्सा नहीं है? सीरस जो है वो asteroid बेल्ट का हिस्सा है। तो एक सवाल, एक पॉइंट, इंटरेस्टिंग पॉइंट यहाँ पे बनता हुआ है कि सीरस जो है वो किसका हिस्सा है? वो asteroid बेल्ट का हिस्सा है। ये जो है वो kuiper belt का हिस्सा नहीं है। ओके, तो मतलब जो asteroid बेल्ट हो, जहाँ पे Asteroids घूमते रहते हैं, कहाँ पे होता है ये? मार्स और जुपिटर के बीच में होता है। तो उसी के बेल्ट में ये जो ग्रह है, मतलब ड्वार्फ प्लैनेट है सीरस, वो अपना रोटेट करते रहता है। ओके, तो एक इंपॉर्टेंट फॉर्मेशन है। और एक और इंपॉर्टेंट फॉर्मेशन जो सबसे बड़ा तो प्लूटो हो गया, सबसे छोटा जो होता है वो होता है सीरस। ड्वार्फ प्लैनेट सबसे छोटा प्लैनेट कौन सा है? सीरस। तो पांच ड्वार्फ प्लैनेट डिस्कवर हुए हैं, सबसे बड़ा प्लूटो, सबसे छोटा सीरस, और सीरस किसका हिस्सा है? asteroid बेल्ट का। और बाकी चार जो है किसके हिस्से हैं? वो हिस्से हैं kuiper belt के। ओके, तो यहाँ से एम एच ई पी ये किसके हिस्सा है? ये kuiper belt का हिस्सा है। और सीरस किसका हिस्सा है? ये asteroid बेल्ट का हिस्सा है। ओके, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट फॉर्मेशन है, इसे हमें रखना है अपने दिमाग में और दिमाग में अच्छे से सेट कर लेना है। ठीक है, तो अब इसी के साथ बढ़ेंगे आगे। अब हम बात करते हैं Asteroids के बारे में। Asteroids क्या होता है? Asteroids भी एक पत्थर जैसा चीज़ होता है और अंतरिक्ष में ये घूमता रहता है। तो Asteroids जो है वो बेसिकली पत्थर का है और बहुत सारे जो solar system जब बना था, जो बिग बैंग थ्योरी हुई थी, उसके कई जो पार्टिकल्स जो छिटक गए थे, तो उन्हीं में से कुछ प्लैनेट बने, कुछ Asteroids बने, कुछ मेट्रॉइड्स बने, कुछ Comets बने। ठीक है, तो ये अलग अलग जो इनके डेफिनेशन जो दिए गए हैं वो इनके फीचर्स पे दिए गए हैं। ठीक है, जैसे planets क्या होता है, planets होते हैं वो गोल होते हैं, उनका ऑर्बिट गोल होता है। ठीक है, तो इसी तरह जो बाकी की जो सेलेस्टियल बॉडीज जैसे asteroid है, मेट्रॉइड्स हैं जो कि solar system का हिस्सा है, उनका भी अलग अलग नाम दिया गया है उनके कैटेगरीज के बेसिस पर। ठीक है, तो टोटल नंबर ऑफ Asteroids कितने होते हैं यहाँ पे दिया हुआ है, कितने हैं ये कुल ग्यारह लाख तेरह हज़ार पाँच सौ सत्ताईस। मतलब कि जो Asteroids हैं और जो तो हमारे solar system में घूम रहे हैं उनकी नोन संख्या इतनी है, मतलब इससे अधिक भी हो सकते हैं, बट इतने अभी तक जो है वो खोजे जा चुके हैं। ओके, तो इसमें जो सबसे जो लंबा है, सबसे बड़ा जो asteroid है उसका नाम क्या है? उसका नाम है वेस्टा। ठीक है, तो ये 530 किलोमीटर है डायमीटर में, और ये कहाँ है? ये भी वही asteroid बेल्ट का हिस्सा है। ज़्यादातर जो asteroid है वो asteroid बेल्ट का हिस्सा है, याद रखिए, ज़्यादातर, सारे नहीं, कुछ asteroid kuiper belt में भी होते हैं और कुछ asteroid जो है अलग तरीके से भी होते हैं, उनके बारे में अब जानेंगे। ठीक है, तो वेस्टा जो है सबसे बड़ा asteroid है माना गया है, तो एक सवाल तो बन सकता है यहाँ से भी। और इसके अलावा जो 150 ऐसे asteroid मिले जिनका अपना moon होता है, जैसे प्लैनेट के तो moon होते ही हैं, Asteroids के भी moon होते हैं। ये भी एक इंटरेस्टिंग सा फैक्टर याद करने के लिए, मतलब कि जो प्लैनेट होते हैं वो उनके अपने कुछ जो moon होते हैं वो उसके अराउंड घूमते रहते हैं। इस तरह Asteroids के भी कुछ ऐसे जो होते हैं सैटेलाइट्स होते हैं जो इस asteroid के चारों ओर रोटेट कर रहे हैं, मतलब asteroid इतना बड़ा होता है कि छोटे ऑब्जेक्ट्स को वो अपने चारों ओर रोटेट करवाता है। ओके, तो एक इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग सा asteroid है चैडिको। चैडिको इंटरेस्टिंग क्यों है? क्योंकि ये पहला asteroid था जिसके पास रिंग सिस्टम खोजा गया था, ठीक है। क्या हुआ था, जैसे कि कुछ प्लैनेट जैसे बिहेवियर इसमें आ गया, तो ये भी नोट करने वाली बात है कि जैसा इसकी सैटर्न पर रिंग होता है वैसा ही जो है वो चैडलिको का भी रिंग होता है अपना, ठीक है। तो प्लैनेट की जैसे कि रिंग हो रहे हैं, इसके सेटेलाइट हो रहे हैं, ठीक है। तो प्लैनेट का ये मतलब छोटा भाई है, उससे बोलेगा कि मैं तेरे से ज़्यादा कम नहीं हूँ। तो इसी तरह से रिंग सिस्टम की बात होगी। और ईडिया, जो ईडिया कौन सा है, एक पहला asteroid है जिसके पास moon मिला था, okay. First asteroid to have moon, मतलब moon तो asteroid को डेढ़ सौ कुछ ऐसे asteroid मिले जिनके पास moon होते हैं। तो जो पहली खोज हुई थी वो हुई थी ईडा की, ओके। तो इसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन asteroid के बारे में जो कि पूछे जाने के चांसेस हैं। एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन ये है और जो कि कंफ्यूज कर सकता है बच्चों को, वो है कि जो वेस्टा है वो तो है asteroid बेल्ट का हिस्सा, बट और सबसे बड़ा asteroid भी है, बट ये सबसे बड़ा asteroid बेल्ट का हिस्सा नहीं है। रीज़न भी अभी हमने पढ़ा क्या कि सीरस भी जो है वो ड्वार्फ प्लैनेट है और वो भी asteroid बेल्ट का हिस्सा है, और सीरस से छोटा है क्या, वेस्टा, जो कि asteroid है। तो asteroid बेल्ट का अगर क्वेश्चन आता है कि asteroid बेल्ट का सबसे बड़ा asteroid कौन सा है, तो तो आंसर होगा वेस्टा। बट अगर क्वेश्चन आता है कि asteroid बेल्ट का सबसे बड़ा एलिमेंट कौन सा, सबसे बड़ा जो ऑब्जेक्ट है asteroid बेल्ट का वो कौन सा है, तो जो उत्तर होगा वो होगा सिरस, ओके। तो ये चीज़ है आपको ध्यान में रखनी है कि ड्वार्फ प्लैनेट में जो एकमात्र ड्वार्फ प्लैनेट है जो कि kuiper belt का नहीं, किसका हिस्सा है, asteroid बेल्ट का, वो है सिरस, और वो सिरस जो है वो asteroid बेल्ट का सबसे बड़ा प्लैनेट है और सबसे छोटा ड्वार्फ प्लैनेट। सबसे बड़ा प्लैनेट का मतलब सबसे बड़ा ऑब्जेक्ट है और सबसे छोटा ड्वार्फ प्लैनेट से अगर पांचों ड्वार्फ planets की बात करें, ठीक है। और उससे छोटा, थोड़ा सा छोटा जो है वो वेस्टा है जो कि एक asteroid है, और ये asteroid बेल्ट में सबसे बड़ा asteroid है, और asteroid बेल्ट की अगर बात करें तो दूसरा सबसे बड़ा एलिमेंट है, ओके। आई थिंक चीज़ें क्लियर हो गई। थोड़ा सा कन्फ्यूजन मिटाने के लिए फिर से रिवाइज करवा देता हूँ। ये है अपना, यहाँ पे बनाता हूँ, ये है अपना क्या, asteroid बेल्ट, ठीक है, और ये अपना kuiper belt, ठीक है। तो जो पांच ड्वार्फ प्लैनेट है वो है इसी kuiper belt में, और एक ड्वार्फ प्लैनेट बेचारा सीधा चला गया यहाँ पे, ठीक है। और जो इसके अलावा इसमें जो क्या Asteroids हैं, तो इससे थोड़ा ही सा छोटा है जो, वो क्या है, वो है वेस्टा, ठीक है। किससे छोटा है वेस्टा? वेस्टा छोटा है अपना सिरस से, सिरस से छोटा है वेस्टा। और वेस्टा जो है वो दूसरा सबसे बड़ा एलिमेंट है किसका, asteroid बेल्ट का, और सबसे बड़ा asteroid है, ठीक है। और जो पांचों प्लैनेट है यहाँ पे, चार जो ड्वार्फ प्लैनेट है वो सीरस से बने हैं, ये kuiper belt में घूम रहे हैं, ओके। तो आई थिंक कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा। तो आगे बढ़ते हैं और Asteroids के बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन जानते हैं, ठीक है। तीन तरह के बेसिकली asteroid फाइंड किए गए हैं। एक तो होता है सी टाइप asteroid, ठीक है, जो कि बहुत कॉमन है, इसमें क्ले और सिलिकेट्स वगैरह होते हैं और अपीयरेंस का थोड़ा सा डार्क हिस्सा होता है।
और ये solar system के सबसे एंशिएंट ऑब्जेक्ट्स माने जाते हैं। मतलब जो solar system बना था, जो टूट के बना था, बाकी मतलब solar system बनने के बाद भी कुछ कुछ चीज़ें क्या हो गई, बाद में फॉर्म होते गई। सबसे जो पुराने ऑब्जेक्ट्स हैं उनमें से एक है क्या, सी टाइप जो होते हैं वो asteroid. ओके, इसके अलावा दूसरे टाइप का होता है एस टाइप asteroid जो कि सिलिकेट का बना होता है, और एम टाइप होता है जो कि मेटलिक होते हैं। तो कुछ asteroids होते होते हैं जो मेटल्स के बने होते हैं, ठीक है। तो तीन तरह के बेसिकली Asteroids हमने पढ़ा। और एक और कैटेगराइजेशन कीजिए Asteroids की, तो ये दो और तरह के होते हैं, ठीक है। एक होता है मेन asteroid बेल्ट, यानी कि ये देखो देख रहे हैं asteroid बेल्ट जो है दो ग्रहों के बीच में वहाँ पे रहता है। और एक दूसरे तरह का asteroid होता है, कौन कौन सा होता है, उसे हम कहते हैं ट्रोजन्स। ट्रोजन्स कहने का मतलब ये होता है, ये वो asteroid होते हैं जो कि एक जो बड़े प्लैनेट होते हैं उसी की ऑर्बिट में ये घूमते रहते हैं, बट उसे टकराते नहीं हैं। मतलब जुपिटर के ये सारे ट्रोजन Asteroids हैं। और अगर जुपिटर के जो है वो जुपिटर के इस तरह से ऐसे घूम रहे हैं, बट ये जुपिटर से कभी टकरा नहीं रहे हैं कि उनकी ऑर्बिटेशन जो है इस तरह की बनी हुई है ग्रेविटेशनल फोर्सेस के कारण कि ये एक दूसरे से टकराएंगे नहीं। ओके, तो एक जो बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट जो यहाँ पे एक, एक और भी बनता है कि जो ट्रोजन्स होते हैं वो जुपिटर में ही नहीं होते और planets में होते हैं। इनफैक्ट earth का भी एक ट्रोजन asteroid जो है वो खोजा गया था। मतलब एक ऐसा asteroid है जो कि earth के ऑर्बिट के साथ ही चलता चला जाता है। मतलब ये earth का ऑर्बिट है, ये सन का ऑर्बिट कर रहा है, और ये जो ट्रोजन earth है earth का, वो ऐसे ही ऐसे ही चला चलता जा रहा है, जैसे earth ऐसे घूम रहा है तो ये भी इसके पीछे पीछे या इसके आगे आगे इस तरह से घूम रहा है asteroid. ओके, तो इसकी खोज में काफ़ी समय लगा। इस खोज मतलब एक तरह से कह सकते हैं हाल ही में हुई थी, यानी कि 2011 में ही हुई है कि 2011 पता चला कि earth का भी एक ट्रोजन जो होता है वो asteroid होता है। ये खोज की गई थी नासा के वाइज नामक स्पेसक्राफ्ट ने। ओके, तो ये भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि ट्रोजन Asteroids होते क्या हैं, क्या earth का भी ट्रोजन asteroid है, तो उत्तर है हाँ। और ट्रोजन asteroid सबसे ज़्यादा किसके हैं, तो उत्तर हो जाएगा आपका जुपिटर। ओके, और Asteroids कहाँ कहाँ पाए जा रहे हैं, एक तो पाया जा रहा है asteroid बेल्ट में, एक पाया जा रहा है earth के ऑर्बिट्स में। ओके, तो आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं मेटराइट्स, मेटर्स और मेटराइट्स की। क्या तीनों अलग अलग हैं या तीनों एक हैं? वो आया था ना दोनों एक ही हैं क्या? तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो मेटराइट्स, मेटर्स और मेटराइट्स, ये तीन चीज़ होती हैं। तीनों का मतलब संदर्भ क्या है ये हम समझेंगे अभी, ठीक है। मेटराइट्स वो ऑब्जेक्ट होते हैं जो कि क्या होते हैं कि डस्ट ग्रेन्स के बने होते हैं, और ये भी मतलब बहुत ही पुराने ऑब्जेक्ट्स होते हैं। मतलब solar system जब बना था तभी बहुत सारे मेटराइट्स भी बने थे। तो मेटराइट्स जो होते हैं वो भी छोटे होते हैं, asteroid से कंपेरिजन साइज में छोटे होते हैं, बट वह भी एक तरह से डेब्रिस मतलब पत्थर के टुकड़े होते हैं जो कि अलग अलग प्लैनेट से टूट के या solar system जब बना था तो उसके जो पार्टिकल्स इधर उधर हो गया तो उसमें से बने हुए मेटराइट्स होते हैं। ओके, तो ये earth में कहीं भी पाए जाते हैं और ये भी ऑर्बिट कर रहे होते हैं सन को। जितने भी solar system के ऑब्जेक्ट्स हैं अधिकतर क्या करते हैं, सन को ऑर्बिट कर रहे होते हैं। ओके, तो अब ये तीनों टर्म है, इस तीनों में अंतर क्या है इसको समझना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर हम शब्दों में समझें तो मेट्रोइड्स क्या होता है कि वो चीज़ जो space में है, ठीक है। मेटर्स क्या होता है जो कि space से आ गया earth में, earth के एटमॉस्फेयर में घूम घूम रहा है। और मेट्रोइड्स क्या हो गया जो कि earth पर गिर चुका है, ठीक है। तो मेट्रोइड्स काफ़ी तेज भी काफ़ी तेज गति से जो है वो ट्रैवल करते हैं और बयालीस किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से जो होते हैं वो earth पर गिर रहे होते हैं, ठीक है। तो दोनों के डेफिनेशंस को लेकर कन्फ्यूजन अभी भी हो सकता है, इसको थोड़ा सा दूर करने की कोशिश करता हूँ मैं इस डायग्राम को देख के, ठीक है। तो देखो ये मैं मेट्रॉइड, ये space में अपना मस्त घूम रहा है, ठीक है। अब किसी कारण से क्या हुआ, ये अपना ऑर्बिट छोड़ दिया और आ गया earth के एटमॉस्फेयर में। एटमॉस्फेयर में क्या है, हवा है, हवा से आता है फ्रिक्शन, फ्रिक्शनल फोर्स आपने पढ़ा होगा फिजिक्स में। और फ्रिक्शनल फोर्स क्या पैदा करता है, गर्मी पैदा करता है। गर्मी पैदा होगी तो आग लगेगी। तो इसको यहाँ से जाते ही जाते इसका जो है रूप बदल गया रिश्तों की तरह। तो मेट्रॉइड बन गया क्या, मेटर। और मेटर जो है वो चलते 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 एटमॉस्फेयर में क्या हुआ, जलता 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 ये या तो ख़त्म ही हो जाएगा, मतलब पूरा जल जाएगा एटमॉस्फेयर में, कुछ बचेगा ही नहीं। और अगर कुछ बच के गिर जाता है earth पर तो वही क्या हो जाता है हमारा, वही हो जाता है हमारा Meteorite, ठीक है। कंफ्यूजिंग हो सकता है, ध्यान से पढ़िएगा। मेटोराइट्स मतलब जो अंतरिक्ष में है, ठीक है। मेटर्स मतलब जो एटमॉस्फेयर में जल रहा है, इस तरह शूटिंग स्टार, ठीक है। मेटोराइट्स, मेटर्स और मेटोराइट्स। मेटोराइट्स क्या होता है, जो earth पर गिर चुका है, ठीक है। तीन चीज होता है, Meteorite, मेटर और Meteorite. Meteorite क्या होता है, space में हो रहा है, space में घुसे घुसे एटमॉस्फेयर में घुसा, वो हो गया क्या, मैटर। और मैटर जो है वो जब earth पे गिरा क्या बन गया, Meteorite, ओके। तो ये तीन टर्म है, तीन टर्म को अच्छे से समझना है। अब मैटर्स आप लोगों को कहाँ दिखता है, बिल्कुल दिखता है शूटिंग स्टार्स, जो करण जौहर की फिल्में होती हैं उनमें जो टूटता हुआ तारा दिखता है वही बेसिकली मेटोर्स होता है, ओके। तो मेटोर्स कभी कभी कहीं कहीं दिख जाता है इस तरह से शूटिंग स्टार्स के रूप में, जो कि earth earth के एटमॉस्फेयर में घुस गया है पर वो वहाँ से वो जल रहा है, ठीक है। ये अक्सर मतलब कहीं कहीं देखा जाता है। तो ये तो हो गई मेट्रोइड्स, मेट्रोइड्स के मेट्रोइड्स की बात। अब जानते हैं आगे इसके बारे में। तो जो मेट्रोइड्स जो दिखाएं तो बहुत छोटे से हो जाते हैं गिरते गिरते, तो उनका बड़ा इम्पैक्ट नहीं होता। बट कभी ऐसा हुआ कि बहुत बड़ा Meteorite गिर गया तो एक गड्ढा सा कर देता है। कई सारे गड्ढे पृथ्वी पर इस तरह के पाए गए हैं जो कि मेटेराइट्स के गिरने के कारण हुए हैं। किसी गिरने के कारण हुए मेटेराइट्स के। earth पर गिर गया तो अब क्या हो गया, Meteorite हो गया। तो एक बहुत ही बड़ा जो Meteorite था, बहुत साल पहले, पचास हज़ार साल पहले भारत में भी गिरा था। कहाँ गिरा था, बुल्ढाना डिस्ट्रिक्ट, यह कहाँ है, महाराष्ट्र में। और यहाँ बन गया था क्या हमारा, लूनर लेक, लूनर लेक, ठीक है। इसके पानी कभी कभी पिंक हो जाता है। क्यों पिंक होता है ये आप बताएंगे कमेंट सेक्शन में। बहुत ही इंटरेस्टिंग फिनोमेना है लूनर लेक के बारे में, आप जरूर पढ़ें और अगर मौका मिले तो वहाँ जाएँ भी। बहुत ही मतलब बहुत ही यूनिक, बहुत ही अच्छी जगह है, यहाँ पे आप सबको जरूर जाना चाहिए। और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा मेटेराइट्स के गिरने का इम्पैक्ट क्या होता है। बहुत ही बड़ा सा मेटेराइट्स जो है वो गिरा था और उसका इम्पैक्ट जो है बेसिकली यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है, ओके। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग जगह है, यहाँ पे आपको ज़रूर एक बार देखना चाहिए। तो इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले कॉन्सेप्ट पर, और ये बहुत ही प्यारा चीज़ होता है, ये होता है कॉमेट। कॉमेट के बारे में आपने सुना होगा, कॉमेट के बारे में बचपन में किताबों में पढ़ा होगा। कॉमेट क्या होता है, बेसिकली एक जो गैसेस होते हैं जो earth में बहुत सारे, तो वो एक तरह से फ्रोज हो गए। अब जब फ्रोज हो गए तो क्या होंगे, इस तरह का वो कुछ इफेक्ट देते हैं, ठीक है। Frozen left overs from formation of solar system composed of dust, rocks and ices, ठीक है। तो जो भी डस्ट होते हैं, रॉक्स होते हैं, अगर वो फ्रोजन फॉर्म में हो गए, गैसियस फॉर्म फ्रोजन फॉर्म में आ गए, तो वो क्या होंगे, इस तरह के चीज़ ये बन जाते हैं, ओके। और ये बेसिकली बहुत सारे जो है वो kuiper belt में पाए जाते हैं। kuiper belt के बारे में हमने पढ़ा और ये भी क्या कर रहे हैं, earth को चक्कर काट रहे हैं, जैसे कि अदर ऑब्जेक्ट्स काट रहे हैं, ओके। एक इंटरेस्टिंग बात इसमें ये होती है, जो टेल होता है ना कॉमेट का, वो सन से हमेशा दूर जा, जाता हुआ रहता है, हमेशा ही आपको देखने को मिलेगा। और कॉमेट कहीं अभी होगा तो उसका जो टेल होगा वो सन से दूर जाता हुआ देखने को मिलेगा। ये एक इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है। तो कॉमेट अभी बहुत ज़्यादा मतलब खोजे नहीं गए, लगभग तीन हज़ार सात सौ तैंतालीस कॉमेट ही जो है अभी तक खोजे गए। कम इसलिए बता रहा हूँ कि अपनी Asteroids का भी नंबर देखा होगा कितने ज़्यादा हैं, और Comets जो उसके मुकाबले में काफ़ी कम है। Asteroids मतलब दस ग्यारह हज़ार ग्यारह लाख से भी ऊपर खोजे जा चुके हैं, और जो कॉमेट है अभी बस मात्र सैंतीस हज़ार तैंतालीस ही खोजे गए हैं, ओके। तो Comets होते हैं कम ही कम ही दिखते हैं, और एक ही दो कुछ ही Comets होते हैं जो कि हमें पृथ्वी पर दिखाई देते हैं। और ये Comets होते हैं वो क्या होते हैं, पीरियोडिकली दिखाई देते हैं, मतलब कि Comets कुछ सालों बाद, Comets पर्टिकुलर Comets यानी कि एक्स है तो एक्स अभी दिख गया, एक्स अब आपको एक्स अभी दिख गया, एक्स अब आपको दिखेगा कितने सालों बाद, एक पर्टिकुलर टाइम के बाद, मतलब दस साल बाद फिर दिख रहा है तो दस साल बाद एक्स फिर दिखेगा आपको, फिर दस साल बाद दिखेगा, ठीक है। तो एंशिएंट ज़माने में कभी कभी ये भी सुनने को मिला है कि इन Comets के हिसाब से जो है वो टाइम्स, वो टाइम पीरियड जो वो डिसाइड किए जाते थे, ओके। और Comets में एक बहुत ही मेरा मेरे लिए तो बहुत ही इंटरेस्टिंग एक कॉमेट है जो कि एग्जाम में भी आने के चांसेस है, इसका नाम है ओमाना, ओनोमुआ, ठीक है, ओनोमुआ इसका नाम है, ठीक है। ये फर्स्ट इंटरस्टेलर ऑब्जेक्ट है। इंटरस्टेलर मूवी आपने देखी होगी और काफ़ी अच्छी मूवी थी, what the solar system planets के बारे में, मतलब space में कुछ लोग जा रहे होते हैं। तो तो इंटरस्टेलर का मतलब क्या होता है, इंटरस्टेलर का मतलब होता है विद इन द स्टार्स, मतलब कोई भी चीज़ एक स्टार, और स्टार का अपना एक solar system टाइप का होता है, ऐसे ही सन का भी अलग स्टार का भी होता है। तो जो स्टार से मतलब इस solar system से कोई चीज़ इस solar system में जा रही है तो उसी को हम कहते हैं का इंटरस्टेलर ऑब्जेक्ट। तो ओनोमाया एक इस तरह का इंटरस्टेलर ऑब्जेक्ट है जो कि किसी अन्य solar system से हमारे जो solar system है उसमें आया हुआ है, ठीक है। तो इसलिए ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है ओमानिया, इसके बारे में पूछा जा सकता है, इसे अच्छे से याद रख लें। तो इसको जैसे याद रखने का तरीका क्या हो सकता है, ओमाया कहाँ से आया, ओ से ओ फॉर अदर, मतलब कि दूसरे प्लेनेट से आया है। तो आप अपने छोटे छोटे ट्रिक्स बना सकते हैं। अक्सर स्टूडेंट्स ट्रिप्स एंड टिक्स की बात करते हैं, तो ट्रिप्स एंड टिक्स क्या होता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट तो होते हैं याद करने के लिए, बट अगर स्टूडेंट्स चाहें तो अपनी समझ के हिसाब से अपने जो जो पढ़ाई कर रहे हैं, अपने जो कंटेंट वो देख रहे हैं, उसके हिसाब से खुद का भी ट्रिक्स बना सकते हैं, तो वो आपको याद करना में और ज़्यादा ही आसानी होगा। ओके, तो खुद से आप इन चीज़ों को समझने की, याद करने की खुद से भी तरीके बना बताते चलें, और जो मुझे तरीके आते हैं वो मैं आपको बताता चलूँगा। ओके, तो इसी के साथ बात बढ़ते हैं Comets के बारे में कुछ और बात जानते हैं। जैसे कि हेलिस कॉमेट की मैं बात करने वाला हूँ। ये सबसे इंटरेस्टिंग कॉमेट है, इसलिए इसको स्पेशल मैं अलग से यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहा हूँ। इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, तो ये सब जो एट किलोमीटर वाइड है और सोलह किलोमीटर लॉन्ग है, ये सब तो ठीक है, बट जो एग्जाम स्पेसिफिक पॉइंट यहाँ पे क्या है कि ये हर पचहत्तर छिहत्तर साल तक earth के ऑर्बिट करता है, मतलब एक ऑर्बिट में इतना वक्त लग जाता है, और इसी साल तक ये मतलब हर छिहत्तर साल पर क्या होता है, ये दिखा जाता है। मैंने कहा था कॉमेट जो होता है पीरियोडिक होता है, पीरियोडिक टाइम इंटरवल पर दिखाया जाता है। तो छिहत्तर साल पर क्या होता है, हेलिस कॉमेट दिखता है earth पर। ओके, पिछले बार ये दिखा था उन्नीस सौ छियासी में, अगली बार कब दिखेगा आप कैलकुलेट कर सकते हैं, और एग्जाम में आने के काफ़ी चांसेस है कि हेलिस ऑब्जेक्ट पिछली बार कब दिखा था, आगे कब दिखेगा। ओके, और इसकी खोज किन्होंने की थी, तो खोज किन्होंने की, की, की थी एडमंड हैली ने। इन्हीं के नाम पर हैलीज कॉमेट पड़ा है, एडमंड हैली ने खोज की थी। और उन्होंने ये भी बताया था कि जो कॉमेट होता है वो पीरियोडिक होता है, और हैलीज कॉमेट की भी खोज इन्होंने की थी। History's first known periodic comet, वो भी कौन सा है, हैलीज कॉमेट। तो ये सवाल भी आ गया कि first known periodic comet comet कौन सा है, तो उसका उत्तर हो जाएगा क्या, हैलीज कॉमेट। ओके, तो बस solar system के बारे में इतना जो है वो इंपॉर्टेंट है। आप इतना पढ़ लोगे तो क्या होगा, तो मीन दोनों वीडियोस पार्ट वन और पार्ट टू मिला के और जो इन्फॉर्मेशन है उसको आप क्रमबद्ध तरीके से पढ़ते चलो, लॉजिकली सिक्वेंसली पढ़ते चलो, तो क्या होगा कि आपको चीज़ें दिमाग में अच्छे से याद रहेंगी। और नोट्स बनाओगे तो क्या होगा कि आपको एग्जाम के टाइम में इस चीज़ को रिवाइज करने में सहूलियत होगी। ओके, तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इसे ज़रूर लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट में बताइए कि आप किस तरह के और वीडियोस देखना चाहते हैं। ओके, साथ ही साथ आप हमें सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। इससे क्या होगा, जब भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं किसी भी एग्जाम को रिलेटेड या कोई भी नई वीडियो आती है इन्फॉर्मेटिव, तो उसकी आपको जानकारी उसी वक्त मिल जाएगी। साथ ही साथ आप हमें फॉलो करें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे, जहाँ पे आपको मिलेंगे इंपॉर्टेंट अपडेट्स एंड बहुत ही सारे मज़ेदार कंटेंट्स। तो चलता हूँ, have a nice day and keep learning, keep studying, keep healthy. Thank you and जय हिंद।